नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस रो में सिविल, इलेक्रिकल, मेकेनिकल, इलेक्ट्रोनिक्स एंड टेली कम्यूनिकेशन और कम्प्यूटर साइन्स फ्रेसर इस्टूडेंस के लिए अप्रेंडिस से वेकेनशी आ चुकी है और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर वेल आइकन प्रेस कर लीचे जिससे आङे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेसन आप सभी को मिलती रहे सबसे पहले यदि हम important date की बात करें तो यह job 9 August 2021 से फिलप होना इस्टार्ट हो चुका है और यदि हम last date की बात करें तो 31 August 2021 को इस form को फिलप करने की last date है form apply fees की बात करें तो journal OBC, STAC, PWD candidate इस form को फिरी में apply कर सकते हैं यानि कि किसी भी category के students को इस form को फिलप करने के लिए एक रूपए भी पे करने की जरूरत नहीं है name आप post की बात करें तो यहाँ पर graduate और diploma दोनों के लिए post है सबसे पहले यदि हम graduate student की बात करें तो यहाँ पर civil engineers के लिए post है mechanical engineer, electronics and communication, computer science और electrical engineers number आप post कितनी है यह mention नहीं किया गया है और यदि हम qualification की बात करें तो इस post पर apply करने के लिए आपकी qualification degree in engineering होनी चाहिए यानि कि आप जिस branch से है उस branch में आपका degree होना चाहिए और इसके साथ साथ minimum 60% होना चाहिए और इस apprenticeship को वही student apply कर सकते हैं जिनका अगस्ट 2018 के बाद B.E. या फिर B.Tech complete हुआ है यदि आपका इसके पहले complete हुआ है तो आप वीडियो छोड़ के जा सकते हैं आप इस job के लिए eligible नहीं है आप से related या कोई भी job आएगी तो आपको इस channel पर जरूर से जरूर मिल दाएगी training period की बात करें तो 12 month है और training के दोरान आपको per month 9,000 रुपे दिये जाएंगे next यदि हम technician apprenticeship की बात करें तो यह diploma students के लिए है यहाँ पर civil engineer के लिए post है mechanical के लिए electrical and telecommunication computer science और electrical engineers के लिए post है qualification की बात करें तो आपका diploma होना चीए आप जिस ब्रांच से हैं उस ब्रांच में आपका diploma होना चीए diploma में minimum 60% होना चीए और वही लोग apply कर सकते हैं जिनका August 2018 के बाद diploma complete हुआ है training period की बात करें तो 12 month होगा 12 month की training के दवरान आपको 8000 stipend के रूप में परमन्थ दिये रहेंगे और यदि हम apprenticeship location की बात करें तो आमदाबाद गुजरात होगा आमदाबाद गुजरात में आपकी apprenticeship होगी और इसके साथ साथ यहां पर एक special criteria है कि इस job को महराष्ट गुजरात गोवा 36 गड़ मध्यप्रदेश दादर नगर हबेली दमन्दियू के लोग apply कर सकते हैं तो इसमें कोई 18 year और maximum 35 year age में छूट की बात करें तो HTSC OBC और PWD कंडिडेट को government rule के हिसाब से age में छूट देजाएगी age count date की बात करें तो 31 a 2021 है selection process की बात करें तो सबसे पहले आपके percentage के आधार पे shortlist किया जाएगा यदि आपका shortlist में नाम आ जाता है तो आपको document verification के लिए बुलाया जाएगा document verification होने के बाद आपका medical होगा और उसके बाद आपका selection हो जाएगा next चलिए देखते हैं कि इस job को किस तरीके से apply करना है और यह notification किस तरीके से डाउनलोड करना है तो notification डाउनलोड करने और इस job को apply करने के लिए description में एक link दिया गया है link पर click करने के बाद आप देख सकते हैं yoyosarakarijob.com का यही page open होगा page open होने के बाद पूरा notification पढ़ते हुए आप नीशे चले आएगा यदि आप notification पढ़ लेंगे तो आपका धेर सारा doubt career हो जाएगा तो बिल्कुल नीशे आने के बाद आपको important link का option मिल रहेगा आप देख सकते हैं यहापर important link का option दिया गया है तो सबसे पहले आपको notification download के option पर click करके notification download करके बढ़ लेना है तो simply आपको notification download पर click करना है click करने के बाद कुछ इस तरीके से page open होगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि view advertisement का option यहाँ पर दे रखा है इसी पर आपको click करके notification download कर लेना है किलिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाप पर download का option आ चुका है तो download पर हमें किलिक कर देना है तो आप देख सकते हैं यहाप notification डाउनलोड हो चुका है notification डाउनलोड होने के बाद पूरा PDF आप पढ़ सकते हैं और form को apply करने के लिए आपको इसी page पर फिर से back आना है और यहाँ पर online apply का link दिया गया है इसी पर आपको click कर देना है click करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से page open होगा तो आप जिस post के लिए apply करना साते हैं उस post के सामने जब आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर view और apply का option मिल दाएगा example की बात करें तो मानलीजी हमें civil engineering post के लिए apply करना है तो civil engineering post के बिल्कुल सामने यहाँ पर view दिया गया है और यहाँ पर apply का option दिया गया है तो apply करने के लिए simply हम apply पर click कर देंगे click करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से piece open होगा तो इस form को फिलब करके हमें next पर click कर देना है और last में हमें submit कर देना है तो इस तरीके से हम इस form को फिलब कर सकते हैं तो उमीद है आपको समझ में आ गया होगा यदि आप घर का नक्सा बनवाना साते हैं तो आप हमारी consultancy में contact कर सकते हैं contact number description में दिया गया है और यदि आप इस book को फिरी में download करना साते हैं तो इस book को download करने का link instagram की bio में है और instagram का link description में दिया गया है और civil engineering private और government job notification के लिए आप telegram channel को join कर सकते हैं telegram channel का link description में दिया गया है अभी के लिए वस इतना ही अपना ख्याल लखिये और अपने मम्मी पापा का अपने से भी जादा ख्याल लखिये इसी भाव के साथ आप सभी से बेडा लेते हैं धन्यवाद